Malwa recipes.com में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनाने जा रहे हैं और ये बहुत ही स्वीट है और हम इसे स्टोर करके कई दिन तक रख सकते हैं। आज की हमारी जो रेसिपी रहेगी वो है मूंगफली की चिक्की, जो कि बहुत ही पसंद आती है बच्चे बड़े को और हम इसे बहुत दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो चलिए उसके लिए हम सामग्री देख लेते हैं। सामग्री में मैंने लिया है ये मूंगफली है और ये कच्ची मूंगफली के दाने हैं और मैंने इस तरीके के लिए हैं। इनके छिलके काफ़ी अच्छे निकलते हैं और ये काफ़ी अच्छी होती है, चीठी टाइप की नहीं होती है, एकदम कुरकुरी होती है ये जो मूंगफली होती है। तो आप इसी तरीके के दाने अगर आप मार्केट में पता कर पाए या मिल पाए तो आप इसी तरीके के ले लें। तो मैंने ये मूंगफली के दाने कच्चे लिए हैं, एक चम्मच मैंने देसी घी लिया है और मैंने एक कटोरी गुड़ लिया है। गुड़ आप कोई भी ले सकते हैं, बाकी अगर आप जो रेड कलर का लेंगे उसका कलर काफ़ी अच्छा आता है। तो मैंने ये जो भेली वाला गुड़ होता है, डल्ले वाला, जिसको खोड़ी बोला जाता है, और उसी का लिया है मैंने ये, और ये बहुत ही अच्छा है। मैंने इसे बारीक काट लिया है चाकू से। तो ये हमने एक कटोरी लिया है। तो ये तो फ्रेंड्स हो गई हमारी सामग्री। अब हम बनाना शुरू करते हैं। हमने यहाँ पे एक पैन ले लिया है और इसे मैंने गैस को ऑन कर दिया है। ये हमारी मूंगफली के जो दाने हैं इसे हम डालेंगे और इन्हें हम रोस्ट करेंगे। लो फ्लेम पे रोस्ट कर लेंगे ताकि ये जले ना और इनके छिलके भी आसानी से निकल जाए। तो हम इन्हें हल्का हल्का रोस्ट करेंगे। तो मैंने इसे लो फ्लेम पे पकाया है और 3 से 4 मिनट तक पकाया है। और मैंने यहाँ पे बहुत ज़्यादा इसे नहीं भूनना है क्योंकि बहुत ज़्यादा भूनेंगे तो इनका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। और यहाँ पे एक चीज़ बता दूँ कि आपको किस तरीके से चेक कर लेना है। ये जो मूंगफली होती है इसको इस तरीके से आप दबाकर चेक कर सकते हैं कि इनके छिलके निकल रहे हैं या नहीं। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा छिलका निकल गया है। और यहाँ पे गैस को हम बंद कर देंगे और इसे एक थाली के अंदर निकाल लेंगे। थोड़े ठंडे हो गए हैं, मैंने इसे एक थाली के अंदर निकाल लिया है। और ये देखेंगे इनके हम छिलके निकालेंगे इस तरीके से। इस तरीके से छिलके इसके निकल रहे हैं। तो हाथ से हम हल्के हाथ से इनके छिलके निकाल लेंगे और ये एक के दो दो पीस भी कर लेंगे इस तरीके से। तो हम इसी तरीके से सारे छिलके को बाहर कर देंगे। ये देखिए हमने सारे छिलके निकाल लिए। मैंने आपको बताया कि इस तरीके की अगर आप मूंगफली लेंगे तो इनके छिलके इजीली निकल जाएंगे। और ये देखिए काफ़ी ब्राउन भी नहीं हुई है। अगर ज़्यादा ब्राउन हो जाती है तो इनका टेस्ट अच्छा नहीं आता है, तो इसीलिए हमें हल्का ब्राउन करके इनके छिलके निकाल कर इस तरीके से रेडी कर लेना है। तो चलिए अब हम आगे की तैयारी करते हैं। यहाँ पे मैंने गैस ऑन कर दिया है, एक पैन गरम रख दिया है और नॉन स्टिक पैन में अगर आप बनाते हैं तो काफ़ी अच्छा है। तो अब हम यहाँ पे इसके अंदर घी डालेंगे।
घी हमारा गर्म हो गया है, अब गुड़ को डाल देंगे। गुड़ को अगर हम काट के डालेंगे तो ये जल्दी से अच्छे से मिक्स हो जाएगा। इसे चलाते रहेंगे, हाथ को बंद नहीं करना है, लो फ्लेम पे ही इसे हमें पकाना है। तो मैंने लो फ्लेम ही रखी है इसे पकाने के लिए। ये देखिए हमारा गुड़ इस तरीके से घुल गया है और हम इसे लगातार हिलाते रह रहे हैं। और ये पैन भी हमने नॉन स्टिक लिया है और लो फ्लेम पे ही हमें इसे तैयार करना है। तो ये देखिए काफ़ी पतला होने लग गया है हमारा जो गुड़ है। गुड़ को ये कब रेडी होगा, कब हमें मूंगफली के दाने डालेंगे, तो ये हम चेक करने के लिए एक कटोरी के अंदर पानी ले लेंगे और उसमें हम चेक करेंगे। तो मैं यहाँ पे आपको दिखा देती हूँ, पानी के अंदर हम ड्रॉप डालेंगे। ये देखिए हमने डाल दिया है। अब हम इसे चेक करेंगे। ये देखिए जो हमने गुड़ डाला था और ये अभी अच्छे से सही नहीं हुआ है। ये देखिए एकदम थोड़ा टाइट होगा तब हम इसमें डालेंगे, लगभग रेडी है। और ये इस तरीके से नहीं होना चाहिए, थोड़ा कड़ा हो जाना चाहिए। तो यहाँ पे हमारी जो चाशनी है लगभग रेडी हो गई है, नहीं तो फिर ये ज़्यादा कड़ी हो जाएगी। तो यहाँ पे गैस को हम बंद कर देंगे। तो ये देखिए हमारी जो चाशनी है एकदम रेडी हो गई है। तो यहाँ पे गैस को हम बंद कर दिया है हमने। और अब हमारी जो मूंगफली के दाने हैं हम इन्हें डाल देंगे। याद रखना है कि गैस को बंद करके ही हमें मूंगफली के दाने डालना है। और मैंने एक प्लेट को तैयार कर लिया है घी लगाकर, तो अब हम इन्हें डाल देंगे। ये देखिए काफ़ी अच्छे से मिक्स हो गया है। और अब हम इसे मैंने एक प्लेट पे उल्टा करके घी लगा दिया है और अब हम इसे डाल देंगे। यहाँ पे हमने एक बेलना ले लिया है, इस पे हमने घी लगा लिया है और इस तरीके से हम इसे, जैसे हम रोटी बेलते हैं उसी तरीके से हम इसे सेट कर देंगे। हमने बेलने के ऊपर घी लगा लिया था, घी लगाना सबसे इम्पोर्टेंट होता है और ये काफ़ी चिकना हो जाता है। और मैंने इस तरीके से बेल लिया है, आप इसे मोटा पतला रख सकते हैं, लेकिन ये काफ़ी अच्छी है। तो इस तरीके से हमने बेल कर रेडी कर लिया है और इसे अब हम थोड़ा सा ठंडा हो जाने देते, फिर कट के निशान लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स हल्का ठंडा हो गया है और यहाँ पे हमें कट के निशान लगाने होंगे। अगर हम एकदम ठंडा होने के बाद लगाएंगे तो ये हमारी जो चिक्की है ये अच्छे से नहीं कट पाएगी। तो इसे हम कट के निशान लगा लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये ठंडी हो चुकी है हमारी जो चिक्की है और अब हम इसे निकाल लेते हैं। ये देखिए काफ़ी अच्छी बनी है। और यहाँ पे आप अगर मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं तो और भी गुड़ ऐड कर सकते हैं, ये काफ़ी सही है। और भी मीठी हो जाएगी तो भी सही है, चल जाएगी। तो इसी तरीके से हम सारी चिक्की को निकाल लेंगे। ये देखिए काफ़ी अच्छी बनी है। तो फ्रेंड्स, फाइनली हमारी चिक्की बनके रेडी हो गई है और ये देखिए काफ़ी अच्छी बनी। मैं आपको तोड़ के दिखा देती हूँ, एकदम कड़ी बनी है ये देखिए। और ये काफ़ी कुरकुरी है, इसे खाने में काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। तो इस तरीके से आप ज़रूर बनाएं और कमेंट करके बताएं आपको कैसी लगी है। लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लें ताकि आपको और भी अच्छी अच्छी रेसिपी देखने को, सीखने को मिलती रहे। तो मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपीज के साथ। Happy cooking.